Hello everyone, welcome to our YouTube channel jklatestinfo। तो आज की इस video में हम हिस्ट्री को कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी तक हम 19 लेक्चर्स कर चुके थे कवर, आज हमारा 20 लेक्चर और बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। इसके बाद एक लेक्चर और होगा और आपकी इंडियन हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पर आज की इस video में हम Quit India Movement के बारे में पढ़ने जाएंगे और साथ ही साथ इंडियन नेशनल आर्मी फिर आज़ाद हिंद फ़ौज की बात कर लो, इसके बारे में हम आज के इस video में पढ़ने जा रहे हैं। थोड़ा सा अच्छे से समझना आपको आपने video को, क्योंकि इंपॉर्टेंट video है तो लास्ट तक देखते रहना, सब कुछ आपको समझ आ जाएगा। स्टार्ट करेंगे आज के इस video को। यहाँ पर देखो Quit India Movement से स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम कहाँ तक पढ़ चुके थे, क्रिप्स मिशन तक पढ़ चुके थे। और क्रिप्स मिशन का हमने देखा था कि वो क्रिप्स मिशन यहाँ पर आया था इंडिया में, कुछ बातें लेकर शर्तें लेकर कि आप ऐसे करोगे हम आपको आज़ादी दे देंगे, ये सब मतलब वो डोमिनेंट स्टेटस आपको प्रोवाइड कर देंगे, हमें लड़-, हमारी तरफ से आपको लड़ना होगा, वर्ल्ड वॉर चल रही है। क्योंकि जापानीज़ जो हैं वो साउथ ईस्ट एशिया को कवर कर चुके थे, अब उन्होंने इंडिया में अटैक करना था और ब्रिटेन को चाहिए था कि ब्रिटेन चाहते थे कि हमारे पास जो है वो इंडियंस वो हमारी तरफ से लड़ें, क्योंकि हमें उनकी ज़रूरत थी, अंग्रेज़ों को हमारी ज़रूरत थी। तो इस तरह का क्रिप्स मिशन वो लेकर आए थे। अब गांधी जी को समझ आ गया था, यहाँ पर जो भी मेन लीडर्स उनको समझ आ गया था कि भाई देखो यहाँ पर क्या है, जापान जो है वो इंडिया की तरफ एंट्री कर रहा है और सबसे बड़ी जड़ क्या है यहाँ पे अंग्रेज़ हैं। अगर अंग्रेज़ यहाँ से निकल जाएंगे तो जापान यहाँ पर आएंगे नहीं, क्योंकि झगड़ा तो जापानियों से, इंडिया से झगड़ा उनका है नहीं है, तो जापान का झगड़ा अंग्रेज़ से है, यानी कि अंग्रेज़ों को यहाँ से बाहर निकालना पड़ेगा। वरना अगर वो जापान यहाँ पर आते हैं, अगर एक तरह से जापान जीत भी जाता है वहाँ पर, तो अंग्रेज़ बाहर निकल जाएंगे, जापान, जापान हमारे ऊपर हुकूमत वगैरह कर लेगा। तो इस तरह की बातें यहाँ पे चल रही थी। तो Quit India Movement की बात करें, इसे अगस्त मूवमेंट भी कहा जाता है, इसे अगस्त क्रांति भी कहा जाता है। इतना आप सभी को समझ आ रहा होगा। अब यहाँ पर देखो, इससे पहले आपको बताना चाहूँगा, पहले वाले लेक्चर्स देखना चाहते हो आपको प्लेलिस्ट मिलेगी हमारे से यूट्यूब चैनल पर, आपको इंडियन हिस्ट्री की प्लेलिस्ट मिलेगी, आप वहाँ पर जाकर सारी वीडियोस देख सकते हो। और मुझे उम्मीद है आपको ये video पसंद आएगी, आप video को शेयर करोगे। और हम आज के इस video में 3000 लाइक का टारगेट रख के चलेंगे। मुझे उम्मीद है आप video को लाइक करोगे, शेयर करोगे, टारगेट अचीव करवाने में हमारी हेल्प करोगे। अब इसकी कहानी समझो, यहाँ पर होता क्या है। आपको पता है एनसी की मीटिंग वो चलती रहती थी हमेशा, 1885 में स्थापना हो गई थी, तब से यहाँ पे मीटिंग वगैरह चलती जा रही थी। अब यहाँ पर होता क्या है, 14 जुलाई 1942 की बात कर रहे हैं, तब होता है कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बात करें, सीडब्ल्यूसी की बात करें, इनकी मीटिंग होती है वार्ता, यानी कि उस टाइम बॉम्बे की बात करें, वहाँ पे इनकी मीटिंग होती है और वहाँ पे डिसीजन ले लेते हैं ये वाला कि हम क्या करेंगे, हम गांधी जी को अपना लीडर मान के चलेंगे। और वहाँ पे बात करी जाती है Quit India Movement की कि क्विट इंडिया की बातें वहाँ पर करी जाती है और कहा जाता है कि हम एक रिजोल्यूशन वगैरह पास करेंगे आने वाले टाइम पे और हमारे लीडर कौन रहेंगे, महात्मा गांधी जो है हमारे लीडर रहने वाले हैं, इस तरह का डिसीजन लिया जाता है। और फाइनली आठ अगस्त, एट अगस्त 1942 को क्या होता है, एक मीटिंग चल रही होती है, ग्वालियर टैंक ग्राउंड की बात करें, वहाँ पर मीटिंग यानी कि बॉम्बे की बात करें, वहाँ पर मीटिंग चल रही होती है, वहाँ पे रिजोल्यूशन पास कर दिया जाता है। रिजोल्यूशन का नाम क्या रखा जाता है, क्विट इंडिया, मतलब भारत छोड़ो, कहते हैं ना भारत छोड़ो आंदोलन, Quit India Movement, तो ये वही है। एक रिजोल्यूशन पास कर दिया क्विट इंडिया में कुछ बातें रखी गई जैसे अंग्रेज़ों को पूरी तरह से भारत छोड़ना होगा, नाम से समझ आ रहा है, तो इस तरह का रिजोल्यूशन पास करा जाता है।
अब आगे समझते जाओ, फिर आपको क्लियर होगा एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन यहाँ पे बन जाते हैं। एक तो आपको समझ आएगा ना कि कब ये रिजोल्यूशन पास होता है, 8 अगस्त 1942 को ये, ये जो रिजोल्यूशन पास होता है, कहाँ पर होती है ये मीटिंग वगैरह की बात करें, ग्वाली टैंक की बात करें बॉम्बे में, वहाँ पे ये मीटिंग होती है। ग्वाली टैंक ग्राउंड है, वहाँ पे मीटिंग होती है। 8 और 9 अगस्त दो दिन मीटिंग चलती है, 8 अगस्त को रिजोल्यूशन पास हो जाता है। अब उसके बाद होता क्या, यहाँ पे आगे समझते जाओ। देखो यहाँ पे क्विट इंडिया की बात करें ना, ये चला रहे तो महात्मा गांधी हैं, लेकिन जो स्लोगन है क्विट इंडिया या फिर टर्म है, ये किसने दी थी क्विट इंडिया वाली टर्म? ये यूसुफ मेहरअली की बात करें, यूसुफ मेहरअली जी ने ये टर्म दी थी क्विट इंडिया वाली। गांधी जी ने ये मूवमेंट चलाया था, लेकिन ये जो नाम था क्विट इंडिया वो किसने दिया था? ये नाम दिया था यूसुफ मेहरअली ने, इतना आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। और गांधी जी ने यहाँ पे जो गांधी जी का फेमस स्लोगन था डू और डाई, करो या मरो, या तो आपको करना है कुछ ना कुछ या तो मरना है, ये स्लोगन दिया था गांधी जी ने। वो कब दिया था? Quit India Movement के टाइम पर ही गांधी जी का स्लोगन था डू और डाई, ये स्लोगन गांधी जी ने दिया था। अब यहाँ पे देखो गांधी जी जो ना, पता था कि पहले भी बड़ा एक्सपीरियंस बन चुका था, साउथ अफ्रीका का भी एक्सपीरियंस था, पता था अब इस मूवमेंट तक इस हद तक हम आ चुके हैं, यहाँ पे अंग्रेज़ों ने हमें क्या करना है, एक दिन या दो दिन में अरेस्ट वगैरह कर लेना है। तो वो स्टार्टिंग में ही सबको समझाते जाते अगर हम अरेस्ट भी रहेंगे किस तरह से काम वगैरह करना है, तो सबको मोटिवेट वगैरह करते जाते, स्टार्टिंग में करते जा रहे थे। तो 8 अगस्त को भी ये मतलब वहाँ पे क्राउड इकट्ठा होता है, 9 अगस्त को भी होता है, तो 8 अगस्त को रेजोल्यूशन पास हो गया था। अब यहाँ पे बात करें अरुणा आसफ अली की बात करें, देखो grand old man of India किसे कहते हैं? दादा भाई नौरोजी को। ग्रैंड ओल्ड लेडी किसे कहते हैं? अरुणा आसफ अली। जो अरुणा आसफ अली जी हैं, यही जो है वो उस टाइम इंडियन फ्लैग जो होस्ट करते हैं वहाँ पे फहराते हैं, जब ये 8 अगस्त को ये मीटिंग हो रही होती है, जब हमने बॉम्बे में बात की जहाँ पे रिजोल्यूशन पास करा जाता है। ये सारे नाम आपको याद रखने पड़ेंगे। और इसमें कई सारे नाम आएंगे, एक उषा मेहता भी नाम आता है, क्योंकि यहाँ पे आने वाले टाइम पे हम पढ़ेंगे, यहाँ पे रेलवे ट्रैक मतलब कम्युनिकेशन सिस्टम सारा ख़राब कर दिया वो था। तो उषा मेहता जो है वो क्या करते हैं, एक radio underground radio network setup करते हैं बॉम्बे में, जिसके अकॉर्डिंग जो है लोगों तक बातें अपनी पहुंचाई जाती हैं। हालांकि काफ़ी टाइम तक वो अंडरग्राउंड रहता है, पता नहीं चलता बात, लेकिन बाद में उसके बारे में पता लग जाता है और पूरी पूरी तरह से ख़त्म कर जाता है सिस्टम वगैरह को। लेकिन काफ़ी टाइम तक ये रेडियो स्टेशन बड़ी हेल्प करता है मैसेज पहुँचाने में, बाकी लोगों तक क्या आगे क्या काम करना है, किस तरह से क्या क्या हो रहा है, वो सारे मैसेजेस रेडियो स्टेशन के थ्रू पहुंचाए जा रहे थे। और उसको सेटअप किसने किया था? उषा मेहता ने स्टार्ट करा था, इसको ये भी आपको पता होना चाहिए। अब 8 अगस्त को बताया सब कुछ हुआ था, और 9 अगस्त 1942 की बात करें, 9 अगस्त की बात करें, गांधी जी, नेहरू, पटेल, इस तरह के जितने भी बड़े बड़े लीडर्स होते हैं ना, मतलब 8 को रिजोल्यूशन पास हो, 9 को सारों को अरेस्ट कर दिया जाता है, 9 अगस्त को सभी को अरेस्ट कर दिया जाता है। और गांधी जी को कहाँ लेके जाते हैं? आगा खान पैलेस जो कि पुणे में है, वहाँ पे गांधी जी को बंद कर देते हैं, क्योंकि मेन मेन लीडर्स बंद कर दिए तो पता है कि अगर मेन लीडर बंद हो जाएंगे तो मूवमेंट अपने आप स्टार्ट हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, इस तरह से कहा जाता है। लेकिन इस मूवमेंट की बात करें, ये जो मूवमेंट है Quit India Movement, ये 3 फेजेज में चलती है, 3 स्टेप बाय स्टेप इसके 3 फेजेज रहते हैं। पहले फेज की बात करें, पहले फेज में देखो क्या होता है, अर्बन रिवॉल्ट होता है। मतलब यहाँ पे क्या होता है, पहले फेज में क्या कहता है, अर्बन जितने भी इलाके, शहरी इलाके में भी स्ट्राइक्स होती हैं, बायकॉट मूवमेंट होता है। ये कहा जाता है कि अगर तुम मतलब ऐसे अंग्रेज़ों के, अगर तुम उनके मिलिट्री वगैरह में तो तुम के रहो, मिलिट्री वगैरह छोड़ो मत, लेकिन अगर कोई वो तो तुम्हें ऑर्डर देंगे कि इंडियंस को अरेस्ट करने का, वो ऑर्डर मत मानो। अगर तुम्हें लगता है कि स्कूल के बिना भी तुम पढ़ सकते हो, स्कूल के बिना पढ़ना स्टार्ट कर दो। मतलब बायकॉट भी होता है, स्ट्राइक्स भी होती हैं, इस तरह का सिस्टम भी वहाँ पर रहता है। स्टार्टिंग में ये रहता है, फर्स्ट फेज में ये सब कुछ चलता रहता है।
सेकंड फ़ेज़ की बात करें, सेकंड फ़ेज़ में क्या होता है, यहाँ पे देखो क्योंकि सभी लीडर्स, प्रोमिनेंट लीडर तो जेल में चले गए, थोड़ी सी वायलेंस वगैरह भी होगा, पंगे भी होते हैं, तो पीजेंट रिबेलियन विद्रोह देखने को मिलता है। कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन सिस्टम यहाँ पे अंग्रेज़ों का जो भी होता है वो ख़राब वगैरह कर देते हैं, रेलवे ट्रैक जो भी होते हैं वो तोड़ देते हैं, रेलवे स्टेशन को नुकसान पहुँचाते हैं इंडियन जो लोग हैं, टेलीग्राफ वायर काट देते हैं। इस तरह का जो है वो बुरी तरह से जो है अंग्रेज़ों का जो भी सामान वगैरह होगा वो सब कुछ बुरी तरह से ख़राब करते जाएंगे। सेकेंड फेज में सब चलता है। और थर्ड फेज में क्या होता है, नेशनल गवर्नमेंट मतलब पैरेलल गवर्नमेंट बनना स्टार्ट होता है। मतलब लोग जो है कुछ ऐसे गांव वगैरह इलाकों में क्या होता है जो अंग्रेज़ों को बाहर निकाल के अपनी सेल्फ गवर्नमेंट वहाँ पे इस्टेब्लिश करना स्टार्ट कर देते हैं। तो तीन फेजेस में जो आपका ये मूवमेंट चलता है, आपको समझ आ रहा होगा कैसे कैसे वहाँ पे इस मूवमेंट में लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे और वुमेंस भी काफ़ी हद तक इस मूवमेंट में जो है पार्टिसिपेशन कर रहे थे। आगे चलते हैं, देखो गांधी जी तो अरेस्ट हो गए थे, लेकिन कुछ ऐसे लीडर्स के नाम यहाँ पर आते जो सामने उभर के आए, जैसे जेपी नारायण की बात करें, अरुण आसिफ अली की बात करें, राम मनोहर लोहिया की बात करें, सुचेता कृपलानी की बात करें, ये इस तरह के कुछ लीडर्स जो प्रोमिनेंट लीडर्स बन के सामने आते, देश को कुछ और नए चेहरे मिल रहे थे, नए लीडर्स मिलते जा रहे थे। तो हालांकि मूवमेंट इतना वो नहीं हो पाया था, बिल्कुल सक्सेसफुल नहीं हो पाया था, लेकिन बहुत कुछ समय यहाँ पे मिला मिला था इस मूवमेंट के बाद में। अब जब वो कहा ना पैरेलल गवर्नमेंट्स बनी थी, उसमें जो पहली पैरेलल गवर्नमेंट बनी थी वो कहाँ बनी थी, बलिया जो कि यूपी में है, वहाँ पे सबसे पहली पैरेलल गवर्नमेंट मतलब अपनी इंडिजिनियस इंडिया की जो सरकार वहाँ पे बनी थी पहले अंग्रेज़ों को बाहर हटा के। तो वैसे ही अगर हम बात करें तमलक बंगाल में, तालचर उड़ीसा में, यहाँ पे भी पैरेलल गवर्नमेंट बनी थी। सतारा जो कि महाराष्ट्र में, यहाँ पे सबसे बड़ी पैरेलल गवर्नमेंट जो सबसे ज़्यादा देर तक टिकी थी वो वाली गवर्नमेंट कहाँ बनी थी, सतारा महाराष्ट्र में। तो इस तरह से यहाँ से क्वेश्चन मतलब कि एग्जाम में आपको पता होना चाहिए। लेकिन Quit India Movement की बात करें, इसमें होता क्या है, जैसे इसके बाद इसमें मतलब लगभग कहा जाता है कि साठ हज़ार से एक लाख तक लोगों को जेल में डाला जाता है, कई सारे लोग यहाँ पे मारे भी जाते हैं, इतना बड़ा मूवमेंट ही चलता है। तो यहाँ पे लेकिन मुस्लिम लीग की बात करें, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की बात करें, हिंदू महासभा की बात करें, ये सारे Quit India Movement को सपोर्ट ही नहीं करते हैं, उनके फेवर में नहीं रहते। ये भी रीज़न होता है कि सारी यूनिटी नहीं होती है तो सही से सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। और आपको पता है एक लाख तक लोगों को जेल जेल में डाल दिया जाता है। और इस टाइम पे वायसराय कौन होते हैं, लॉर्ड लिनलिथगो जो है यहाँ पे इस टाइम पीरियड पे वायसराय, आपको पता है क्रिप्स मिशन के टाइम पे भी था, तो यहाँ पर भी कौन है, लॉर्ड लिनलिथगो जो है वायसराय रहता है। और इसके बाद जो है गांधी जी को जेल में डाल देता है, लेकिन गांधी जी जो है वो इक्कीस दिन की वहाँ पे हड़ताल भी रखते हैं वहाँ पे। तो इस तरह की बातें भी आपको पता होनी चाहिए। ये था सारी Quit India Movement की कहानी, तो कैसे Quit India Movement स्टार्ट हुआ था और किस तरह से वो एंड होता है, क्योंकि सभी जेल में पहुंच चुके हैं लीडर और धीरे धीरे जो है वो अंग्रेज मूवमेंट को दबाना स्टार्ट कर देते हैं और धीरे धीरे मूवमेंट जो है खत्म होता जाता है। तो वो Quit India Movement की कहानी समझ आ जाओगी। Quit India Movement के बाद हम चलते हैं ये इंडियन नेशनल आर्मी जिसे आज़ाद हिंद फौज कहा जाता है। अब यहाँ पे सारी कहानी किसके बारे में पढ़ना है आपको, सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में पढ़ना है। अब 1940 के करीब सुभाष चंद्र जी बोस जो है भाषण देते थे, आपको पता है वो थोड़े से मतलब खतरनाक से भाषण होते थे, जिसे अंग्रेज कहते थे भड़काऊ भाषण है, उनको जेल में डाल दिया था उन्नीस सौ चालीस में जाके। तो लेकिन 1941 में क्या करते हैं, वो दाढ़ी वगैरह रख के मतलब मुस्लिम टाइप का बन के उनकी किसी को पहचान आती है, वहाँ से भाग निकल जाते हैं और बर्लिन में पहुँच जाते हैं। इस तरह से चलता रहता है, आगे करते करते वो जर्मनी पहुँच जाते हैं, ठीक है। आगे कहानी बाद में सुनते हैं। पहले आईएनए की बात करें, इंडियन नेशनल आर्मी की बात करें, इसकी फॉर्मेशन कौन करता है? रास बिहारी बोस के द्वारा इंडियन नेशनल आर्मी की फॉर्मेशन की जाती है 1942 में। बट जो इंटरनेशनल आर्मी बहुत छोटी सी होती है, इसकी इतनी पावर नहीं होती, इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, नाम नहीं होता इस इंटरनेशनल आर्मी का। बनाते तो ये हैं, लेकिन ये प्लान किसका होता है, इसके पीछे का आइडिया किसका होता है? कैप्टन मोहन सिंह, जो ब्रिटिश की तरफ से कैप्टन होते हैं ना, कैप्टन मोहन सिंह, वो आइडिया देते हैं रास बिहारी बोस को कि आप एक इस तरह की आर्मी सेटअप करो। तो इंटरनेशनल आर्मी बनाता कौन है? रास बिहारी बोस। प्लान किसका होता है? कैप्टन मोहन सिंह। बट वो बट वो इतनी डेवलप नहीं हो पाती है, इतनी सही से चल नहीं पाती है। तो आईएनए जो है वो वापस रीऑर्गेनाइज किसके द्वारा की जाती है? सुभाष चंद्र बोस। जब ये रास बिहारी बोस जब सुभाष चंद्र बोस से मिलते हैं तो उनको समझ आता है कि हाँ इनका नाम भी है, इंडिया की बात करें, बाहर बात करें, अच्छे से नाम है और ये अच्छे से मोटिवेट भी करते हैं सबको। तो इंडियन नेशनल आर्मी की कमांड इनको दे देते हैं। तो फिर सुभाष चंद्र बोस जो है वो दोबारा से ऑर्गेनाइज करते हैं यहाँ पे और आज़ाद हिंद फौज उसका नाम रखते हैं 1943 में। ये कहानी आपको समझ आ गई किसने बनाया, किसका प्लान था और फाइनली लास्ट में जाके तो किसके पास आता है आज़ाद हिंद फौज, सुभाष चंद्र बोस जी के पास आती है। आज़ाद हिंद फौज की बात करते हैं। अब देखो हुआ क्या था, जब ये गांधी जो सुभाष चंद्र बोस की बात करें जर्मनी पहुंच जाते हैं। जर्मनी में क्या होता है, जर्मनी ब्रिटेन के खिलाफ होता है, है ना। जर्मनी और ब्रिटेन की बनती नहीं है, इतना आपको समझ आ गया। तो ब्रिटेन हमारे इंडिया में शासन कर रहा है, तो ये जर्मनी पहुंच जाते हैं। सुभाष चंद्र बोस की बात करें हिटलर वगैरह से मिलते हैं। अब इनका ये था सिस्टम कि सुभाष चंद्र बोस के बारे में आप सभी ने सुना होगा, जब वो हिटलर को मिलने जाते हैं वहाँ पे, तो हिटलर तकरीबन क्या करता था, खुद ही लोगों के सामने कम ही आ जाया करता था। उसने अपने डुप्लीकेट बनाए होते थे, मतलब अपने फेस टू जो सेम टू सेम शक्ल के दिखते थे, हाइट के थे, इस तरह से डुप्लीकेट, कोई भी बंदा मिलने आएगा तो अपना डुप्लीकेट भेज देंगे बाहर। तो जब सुभाष चंद्र बोस की टर्न आती है, वो वहाँ पर जा रहे होते हैं, तो पहले वो डुप्लीकेट आता है वहाँ पर, मतलब जो उनके सिपाही होते हैं ना, वो भी नहीं पहचान पाते कि ये असली हिटलर हिटलर है नकली हिटलर है। तो सुभाष चंद्र बोस बाहर बैठे होते हैं, वेट कर रहे होते हैं, तो हिटलर एक नकली हिटलर बन के आता है, तो सुभाष चंद्र बोस आ रहे हैं, सल्यूट सल्यूट वगैरह करते हैं उसको कि हिटलर आ गया बाहर। लेकिन सुभाष चंद्र बोस नॉर्मल रिएक्शन कुछ भी नहीं करते, नॉर्मल बैठे रहते हैं, वो चल जाता है। फिर इस तरह से दो तीन हिटलर और आते हैं, सुभाष चंद्र बोस इग्नोर करते हैं। जब एक बार हिटलर आता है तो सुभाष चंद्र बोस उस टाइम अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं हेलो करने के लिए, तो हिटलर भी हैरान हो जाता है कि ये क्या सिस्टम है, ये कैसा बंदा इसने वो कैसे पहचान लिया, बाकी मेरे लोग नहीं पहचान पाए तो इसने सुभाष चंद्र बोस ने मुझे कैसे पहचान लिया था। तो उसके बाद ही जो सुभाष चंद्र बोस को नेताजी का टाइटल दिया था जर्मनी वालों के द्वारा कि भाई ये सही नहीं होता, ये सही पहचाना परख है इनको। और साथ में रीज़न क्या था कि जर्मनी ने ना कुछ इंडियंस को वहाँ पे मतलब कैदी बना के रखा होता, क्योंकि वो जर्मनी के खिलाफ लड़ रहे थे, ब्रिटेन की तरफ से लड़ रहे थे, जर्मनी के खिलाफ लड़ रहे थे। तो सुभाष चंद्र बोस बोलते कि मुझे सारे के साथ जो भी प्रिजनर्स आपने रखे हो मुझे चाहिए, हमने एक फ़ौज तैयार कर रही है और हम ब्रिटेन के खिलाफ लड़ाई करेंगे, आप भी ब्रिटेन के खिलाफ हो, हम भी ब्रिटेन के खिलाफ हो जाते हैं, तो ब्रिटेन ब्रिटिश जो इनको हम हरा देंगे, हमें फ़ौज वगैरह चाहिए। तो स्टार्टिंग में तो वो सबको मोटिवेट भी कर देते हैं जितने भी वहाँ पे प्रिजनर्स होते हैं सुभाष चंद्र बोस। लेकिन जब वो बातचीत करते हैं इससे हिटलर वगैरह से, उनको थोड़ा लगता है कि ये बेकार सा बंदा है, ये बाद में हम पे रूल वगैरह करेगा, तो इसके दिमाग सही नहीं लग रहा है। तो इस तरह की बातें करके तो वो मूड थोड़ा ख़राब हो जाता है। फिर सुभाष चंद्र बोस जो वहाँ से कहाँ चले जाते हैं, जापान वाली साइड में चले जाते हैं। अब जापान में भी इस तरह का सिस्टम रहा होता है, क्योंकि जापान भी ब्रिटेन के खिलाफ लड़ रहा होता है, तो जापान में जितने भी होते हैं उनको इकट्ठा करके एक फ़ौज तैयार करते हैं, इसका नाम आज़ाद हिंद फौज आपको बता दें रखा होता है। तो वो वहाँ की फ़ौज वगैरह तैयार करते हैं जापान की तरफ से। तो जापान को मतलब हथियार वगैरह सारी सप्लाई वगैरह करता है कि आप जो ब्रिटेन के खिलाफ लड़ाई लड़ो, इस तरह का सिस्टम होता है। तो सिंगापुर में क्या करते हैं, एक रेडियो स्टेशन के थ्रू यहाँ पे अगर हम बात करें इनकी सुभाष चंद्र बोस की, एक रेडियो स्टेशन 1943 की बात करते हैं, अक्टूबर का महीना होता है, एक रेडियो से फुल्ली मतलब वो इंडिया को पूरा वो करते हैं, इंडियंस को बोलते हैं वहाँ पे, स्पेशली फादर ऑफ नेशन पहली बार गांधी जी को कहाँ कौन बोलते हैं, सुभाष चंद्र बोस ही बोलते हैं उस रेडियो स्टेशन के थ्रू कि आप मतलब फादर ऑफ नेशन हो, मतलब hindi में भाषण देते हैं, मतलब इंडिया को वो करते हैं, बताते हैं गांधी जी को कि हम जो है वो हमने एक फ़ौज तैयार कर लिया, हम इंडियंस के साथ में हम आ रहे हैं इंडिया में लड़ने के लिए। और इसी टाइम पे ना सुभाष चंद्र बोस ने नारा दिया था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, मोटिवेट करने के लिए लोगों की हमें देश को आज़ादी चाहिए, मुझे तुम्हारा खून चाहिए, हम तुम्हें आज़ादी देंगे। बुरी तरह से मोटिवेशन कर देते हैं सबको, सबको मोटिवेट करके मतलब मिला लेते हैं और कहते हैं कि रेडियो से कहते हैं कि इंडिया लोग हम आपकी तरफ आ रहे हैं, इंडिया में आ रहे हैं, हम आपको आज़ादी दे के रहेंगे, जो भी हो जाएगा हम आज़ादी दिला के रहेंगे। तो इस तरह की बात बोल के वहाँ से वो निकलते हैं वहाँ से। तो जब वो इंडिया में आते हैं फिर दिल्ली चलो का नारा भी देते हैं, क्योंकि जब इंडिया में पहुंच जाते बोलते हैं दिल्ली में जाने, दिल्ली चलो का नारा भी सुभाष चंद्र बोस ने दिया। तो कई सारे स्लोगन यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिए जाते हैं। ये जो इंडियन आर्मी की बात करें, नेशनल आर्मी आज़ाद हिंद फौज के दो हेडक्वार्टर होते हैं, रंगून में भी होता है, एक सिंगापुर में भी होता है। और इन्होंने तीन फाइटिंग ब्रिगेड यहाँ पे बना के रखी होती हैं, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, तीन फाइटिंग ब्रिगेड इन्होंने बना के रखी होती हैं। एक ब्रिगेड होती है बोस के नाम पे, बोस ब्रिगेड अपने नाम पे, एक गांधी जी के नाम पे, एक नेहरू ब्रिगेड होती है। तीन तरह की ब्रिगेड यहाँ पे जो है वो आईएनए के अंडर होती हैं। और एक वुमेन फोर्स भी होती है, रानी झांसी ब्रिगेड या लक्ष्मी ब्रिगेड उसे कहा जाता है, एक वुमेन की ब्रिगेड भी वहाँ पर होती है। तो मेन तीन फाइटिंग ब्रिगेड्स होती हैं और एक वुमेन की ब्रिगेड अलग से रहती है यहाँ पे इंडियन नेशनल आर्मी के अंडर। तो जब ये इंडिया में आते हैं तो जापान को अंडमान निकोबार आइलैंड दे देते हैं, तो उसका नाम चेंज कर देते हैं, अंडमान का नाम शहीद रख देते हैं, निकोबार का नाम स्वराज वहाँ पर रख दिया जाता है, शहीद और स्वराज नाम रख दिया जाता है, चेंज कर दिया जाता है। लेकिन उसी ड्यूरेशन पे क्या होता है आपको पता, वहाँ पे अमेरिका ने बॉम्ब फेंक दिए थे जापान में, तो जापान वहाँ पे बुरी तरह से हार जाएगा 1945 में। अब जापान आ गया तो I N I N A की बात करें तो सपोर्ट मिलती है वो ख़त्म हो जाएगी, तो I N A भी धीरे धीरे जो है वो ख़त्म होती जाती है इसके बाद। और सबसे बड़ा रीज़न और क्या होता है कि जब ये बात करें टोक्यो वापस जा रहे होते हैं, सुभाष चंद्र बोस की बात करें अगस्त थर्टीन नाइनटीन फोर्टी फाइव को, तो उनका एयर क्रैश हो जाता है ताइवान वाली साइड में। ऐसे कहा जाता है क्रैश हो गया, बट वो उनको करवाया जाता है क्रैश वगैरह, एयरप्लेन वगैरह, तो वहाँ पे उनकी डेथ हो जाती है, तो वो शहीद हो जाते हैं वहाँ पर। तो उसके बाद I N A की कहानी ख़त्म हो जाती है। ये था सारा Quit India Movement का सिस्टम और सारा जो हमने पढ़ा यहाँ पे। उसके बाद ये आई एन ए की बात करें वो सारा कुछ समझ आ गया होगा, ये सारा सिस्टम था इसका। तो बाकी आपको बताना चाहूँगा jklatestinfo.com के नाम से हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप यहाँ पे विजिट करोगे तो आपको कई सारे section, home, quiz, test series, S S C, J K P S I, e notes, latest jobs, ये सब कुछ वहाँ पे आपको सेक्शन मिलने वाले हैं। आप कोई भी सेक्शन ओपन कर सकते हो, अपनी तैयारी को और बूस्ट कर सकते हो। बाकी किसी भी तरह का डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछना, वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहना। Thank you, जय हिंद।